कौन कहता है कि आस्मा में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबियत से उच्छालो यारो दुसंत कुमार की ये लाईने बिहार के अभिशेख कुमार पर बिलकुल ही सटीग बैठती है बिहार की अभिशेक कुमार ने ऐसा कारणामा किया है जिससे केवल बिहार ही नहीं पूरे भारत को उन पर गर्व है गूगल की तरफ से दो करोड का पैकेज मिला है अभिशेक कुमार को अब वो लंदन जाकर गूगल के साथ काम करेंगे यह उपलब्धी इसलिए भी बड़ी और खास हो जाती है क्योंकि बिहार के एक छोटे से गाउं जाजा के निवासी हैं अभिशेक कुमार वहाँ से निकल कर लंदन जाना और गूगल के साथ काम करना सच में बड़ी बात है आपको बता दें कि अभिशेक के पिता इंद्रदेव यादव पेसे से वकील हैं और जमुई के ही ब्योहार नयायाले में वकालत करते हैं उनके हुनहार बेटे ने अपने मेहनत और परिश्रम के तम पर गूगल में नोकरी प्राप्त की है गूगल उन्हें 2 करोड 7 लाक रुपे सलाना पैकेज देगा और अब लंदन जाकर गूगल के साथ काम करेंगे इससे पहले भी अभिशेक ने एमेजोन के शाथ काम किया है आईए सुनते हैं अभिशेक ने इस उपलबधी पर क्या कहा अभी मुझे गूगल लंडन से 2.07 का ओफर मिला है और मेरी जो ऑफिस रहेगी वो लंडन में रहेगी तो यही मेरी उपलबधी और काफी एक्साइटेड हो कि एक नई सिटी में मुझे जाना पड़ेगा और लंडन काफी प्यूटिफुल है और फिर गूगल में काम करने क अधिका मौका मिलेगा हमेशा से बहुत सौप्टेर इंजिनियर्स का एक ड्रीम रहता है कि वो जाके गूगल में काम करें तो मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ कि मैं और बड़ी इंपेक्टफुल प्रोजेक्स पर काम कर सकूंगा गूगल में जी मैं एक कमपनी में काम कर रहा था और उस दौरान इंटर्व्यूस की प्रिपेरेशन करना वो एक बड़ा चुनोती था योकि हमारा टाइम की एट टू नाइन आवर्स तो मुझे जॉब में ही देना पड़ता था उसके अलावे मुझे जो भी टाइम बसता था उसमें मै इंटर्व्यूस के त्यारी करता था तो प्रॉपर स्ट्राटीजी निकालना इंटर्व्यूस के लिए बहुत इंबॉटन था और उस स्ट्राटीजी के साथ कंसिस्टेंसी होना जो जरूरी था फिर मैंने इतना भी टाइम मुझे मिला उसमें मैंने कोडिंग की अच्छी से पाद मैं मही में एक नहीं कंपनी जर्मन इंवेस्टमेंट पैंक कंपनी है वहां पर मैंने वेक्षे बैंक में काम किया उनके फॉरंग एक्षेंज ट्रीडिंग यूनित में और फिर आप मैं जाके गूगल जोइन करने वाला हूँ अग्ट्रोवर से हैं तो पैकेज इस 2. है बस यही कहना चाहूंगा के एवरिटिंग इस पॉसिबल भले ही यह स्मॉल डाउन है जाजा बहुत स्मॉल डाउन और मेरे जो रूट्स है वह जामु खराईया गाउं से रहें जहां पे मेरी मिट्टी की मकान थी और अब जाके मैं जब मुझे रिसोर्सेज मिलें तो मै है नया हाउस कंस्टर्ट करवा रहा हूं बट मैं सभी कटनाईयों को देखा हूं और यह मानता हूं कि कोई भी बच्ट कि रिस्पेक्टिव कहां से वह बिलॉंग करता है स्मॉल टाउन या देख्टाउन अगर उसमें प्रॉपा डेडिकेशन हो कंसिस्टेंसी हो तो कि मानता था कि अगर मैं अच्छी जॉब पाऊं और और अच्छा पैकेज पाऊं तो उसके बाद यह हमारे लाइफ को बहुत सुधारेगा और हमारे जी क्वालिटी ओफ लाइफ जो हम लोग जी रहे हैं पूरे फैमिली इसमें काफी सुधार लाएगा कभी-कभी मम्मी को लेकिन जैसे हमारे पास अच्छा रिसोर्स है तो हम लोग ने अच्छा से अच्छे होस्पिटल में जाके अपने मामी का इलाज करवाया तो उस समय मैं अपना फोकस हमेशा पढ़ाई और प्रिप्रेशन पर रखता था और यह मेरा स्ट्रॉंग बिलीफ था कि पढ़ाई स झाल